नमस्कार नीज़ फोनेशन देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ रंजन सिंग बतादे आपको कि अखलेश यादब और उधव ठाकरे भी राजधानी पटना एरपोर्ट पर पहुँच गए हैं बतादे कि आज तेश जून है और तेश जून को जो बड़ी बैठक होनी थी उस बैठक के लिए तमाम नेता बिहार पहुँच रहे हैं और उसी कड़ी में अखलेश यादब और उधव ठाकरे संजयराउत ये तमाम लोग भी बिहार पहुँच गए हैं तस्वीरे है राजध को लेकर तमाम जितने भी नेता हैं वो तयारियों में पहले से ही जुटे हुए थे नितीश खुमार भी पटना एरपोर्ट पर पहुँचे हुए थे अखलेश यादब से पहले मुख्य मंत्री नितीश खुमार बाहर निकले हैं तस्वीरे देगी किस तरीकी की है जो बिहा पहुच गए हैं बाकी जो लगबग नेता हैं वो पटना पहुच गए हैं बात करें कि अकलेश यादब की ओदब ठाकरे राहुल गांधी मलिका अरजुन खड़ गे यतने जो तमाम नेता है वो बिहार पहुच गए हैं जो कल सीता रामी अचुरी भी बिहार आ चुके हैं तो तमाम जो तस्वीरे है वो पटना अरपोर्ट से लगतार हम आप तक अपडेट कर रहे हैं तमाम जो तस्वीरे है वो पटना अरपोर्ट की है जहां पर मुख्यमंत्री नितिश कुमार हो या कैबिनेट के मंत्री हो तमाम लोग मौजूद हैं और यहीं पर सबसे पहले तमाम नेताओं का यहीं पर नितिश कुमार के द्वारा स्वागत किया गया राहूल गांधी का स्वागत किया गया साथिस साथ अखलेश यादब और जो बाते कही जा रही है कि अंदर में जितने भी नेता सरद पवार थे उधर ठाकरे भी पहुंचे उन तमाम लोगों से मु करने के लिए उन से लालु यादब से मुलकात करेंगे और उसके बाद वा मीटिंग में सिर्कत करेंगे बतादे आपको की परिवारिक संबन्द है लालु पर्षादी यादब और अखलेश यादब का और ऐसे में जो है वो दोनों लोग का मुलाकात होना है दसरुकलर रावडी हाउस पर लालू यादब से पहले भी वो दिल्ली में जाकर मुलाकात किये थे हालमी में रिस्वे आदब और अखलेश यादब की मुलाकात हुई है और आज अब बड़ी बैठक में जब बिहार पहुँचे हैं उद्धव ठाकरे भी बिहार और अखलेश यादब दोनों की तस्वेश पहुआए आजब आजब